A machine in a soft drink fills, a machine in a soft drink factory fills 840 bottles in 6 hours. देखो क्या कह रहे हैं कि एक मशीन है, कहाँ है, एक फैक्ट्री में, जो क्या बनाती है, soft drink बनाती है। वो क्या करती है मशीन, 840 बॉटल्स जो है 6 आवर में फिल करती है। 6 आवर में कितनी बॉटल फिल करती है, 840। Then how many bottles will it fill in 5 hours. कह रहे हैं कि 5 आवर में कितने, 5 आवर में कितनी बॉटल्स ये फिल करेगा, ठीक है, कौन, ये मशीन। तो पहले तो क्वेश्चन को समझना है कि ये Direct प्रोपोर्शन का है या नहीं, Direct का है या नहीं, Direct का है या इनवर्स का है। देखो टाइम अगर बढ़ेगा, छः से छः मशी-, छः घंटे मशीन चलाएंगे और अगर 10 घंटे मशीन चलाएंगे 10 आवर, तो पक्का है कि बॉटल भी ज़्यादा भरेंगी। तो मतलब टाइम बढ़ने से क्या हो रहा है, बॉटल भी ज़्यादा हो रही है। टाइम अगर कम होगा, 6 आवर से टाइम कम हो गया 5 आवर, तो पक्का बॉटल भी कम ही फिल हो पाएंगी। तो रिलेशन क्या है, सेम रिलेशन है। कैसा, टाइम अगर इंक्रीज़ हो रहा है बॉटल भी इंक्रीज़ हो रही है, टाइम अगर डिक्रीज़ हो रहा है बॉटल भी क्या हो रही है, डिक्रीज़ हो रही है। तो इससे समझ में आया कि क्या ये किस चीज़ का है, ये Direct प्रोपोर्शन का क्वेश्चन है, ठीक है। अब क्या करना है, देखो सबसे पहले तो हमें बॉक्स बनाना है, हमको वो बॉक्स तो बनाना ही है, तभी हम कर पाएंगे इसे सॉल्व, ठीक है। बॉक्स बना के क्या करेंगे, बॉक्स बना के हमें पहले ये पहचानना है कि दो आइडेंटिटी कौन सी है जिसके बीच में काम हो रहा है, ये जिसके बीच में रिलेशन है। एक तो है आवर्स टाइम और नंबर ऑफ बॉटल्स फील्ड। तो पहले लिख, यहाँ लिख लेंगे कि टाइम टेकन, टाइम टेकन और number of bottles, number of bottles, ठीक है। तो टाइम पहले कितना दिया है, 6 आवर, 6 आवर कितनी बॉटल, 840 बॉटल। अब टाइम कितना दे दिया, 5 आवर, कितना दे दिया, 5 आवर। अब बॉटल पूछ रखी है यहाँ पे, ठीक है। बॉटल कह रहे हैं बताओ कितनी फिल होंगी, क्या चीज़, बॉटल कह रहे हैं बताओ कितनी फिल होंगी। तो पहले क्या लिख लेते हैं, लेट नंबर ऑफ, मान लेते हैं कितनी बॉटल फिल होंगी, let number of bottles filled in 5 hour, क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह मैं अब क्या लिख दूंगा, यहाँ पे एक्स लिख देता हूँ। क्या चीज़, एक्स। अब Direct प्रोपोर्शन में क्या करते हैं पता ही है, क्या होता है Direct प्रोपोर्शन में, this upon this Six upon eight hundred forty is equals to five upon x, five upon x. अब क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई, ये इससे मल्टीप्लाई और ये इससे मल्टीप्लाई, तो हो जाएगा x multiply six is equals to five multiply eight hundred forty. अब ये सिक्स यहाँ मल्टीप्लाई में है, ये सिक्स इधर मल्टीप्लाई में है, दूसरी साइड जाके क्या हो जाएगा, ये डिवाइड में चला जाएगा, इधर ये सिक्स डिवाइड में चला जाएगा, ठीक है। अब अगर ध्यान से देखो तो सिक्स वन ज़ा सिक्स और सिक्स का टेबल फोर्टीन, फोर्टीन सिक्स ज़ा एट्टी फोर, ठीक है, फोर्टीन सिक्स ज़ा एट्टी फोर, ये जीरो है तो एक जीरो साथ में लग जाएगी। अब ये फाइव और वन फोर्टी को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फाइव और वन फोर्टी को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो कितना आएगा, सेवन हंड्रेड। तो कितनी बॉटल्स फिल होंगी, सेवन हंड्रेड, और ये हमारा क्या आ जाएगा आंसर। लास्ट में फिर से एक बॉक्स बनाना है, दोबारा से सेम बॉक्स, ठीक है, सेम बॉक्स बना के क्या करना है, यहाँ लिख लेना है टाइम टेकन और यहाँ लिख लेना है नंबर ऑफ बॉटल्स फिल्ड, यहाँ सिक्स और एट फोर्टी तो था ही, यहाँ जब फाइव हुआ तो, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन हंड्रेड। तो यहाँ क्या लिखना है, यहाँ लिखना है यहाँ पे अब सेवन हंड्रेड, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट क्वेश्चन है, प्रॉपर से, प्रॉपर तरीके से किया हुआ, एज इट इज़ करोगे नंबर मिल जाएंगे।